पिट्टी काफी परिशान होती है इस बात को लेकर कि अक्षद वो बात ना कह दे जिससे बिट्टी काफी परिशान हो रही है तो वही अक्षद आ जाता हूज और बिट्टी से कहता हaguya कि मैंने ये डिसाइट कर लिया था कि इस होली के दौरान में अपने प्यार का इजार करूंगा तभी बिट्टी के सामने घुटनों पर बैट जाता है अक्षत और बिट्टी को प्रपोस करने ही वाला होता है तो वही अक्षत की मा आ जाती है और कहती है कि अक्षत इस अब क्या ड्रामा है तो दोस्तों देखना आप काफी इंटरसिंग होगा कि क्या अक्षद बता देगा कि वो बिट्टी से प्यार करता है तो अपने कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे चैनल हिंदी सीरल को सब्सक्राइब करना ना भोले नमस्कार